तो हेलो एवरीवन, होपफुली परसेंटेज का सेशन नंबर वन आपने अभ्यास का देख लिया होगा और आपको पसंद भी आ रहा होगा। कमेंट्स आ रहे हैं, लाइक्स आ रहे हैं, व्यूज आ रहे हैं, तो पता चल जाता है कि बच्चे हाँ फोकस्ड हैं इस बार के HCS Prelims को लेके। बट क्या आपके पास वो सही गाइडेंस है? क्या आपके पास वो सही गुरु मंत्र है जिसे बोलते हैं, जिसमें HCS Prelims इस बार ऐसे क्लियर हो? वो कैसे मिलेगा? वो आपको मिलेगा अभ्यास से। वो गुरु मंत्र, वो सही डायरेक्शन, वो मोमेंटम कैसे मिलेगा? क्योंकि अभ्यास सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहा है, 75 डेज। इसके अंदर क्या है, HCS Prelims Fast Track Batch है स्टूडेंट्स। ये ये आपका लाइव बैच है, ये आपका क्या है, 35,000 का है सिर्फ, offer valid before batch starts. Clear? तो ये लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर आपके पास। एक चीज और है मेरे पास, अब वाई आपको क्यों ये बैच खरीदना चाहिए, क्यों आपको HCS Prelims के लिए इस बैच को फोकस करना चाहिए? Because अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ पे एक लाइन लिखी 41 प्लस सिलेक्शंस इन 2021, 2021 में 41 से ज्यादा सिलेक्शंस थी और 2022 में 27 से ज्यादा सिलेक्शन। Because 2022 में आपको पता है 60 से 62 बच्चों का ही मैक्सिमम सिलेक्शन हो पाया, तो उसमें से 27 बच्चे abhimanu IAS से थे। तो ये साफ साफ दिखाता है what quality we are providing. अब इस फास्ट ट्रैक बैच में जो है हमारा 75 डे कोर्स, ये ऑनलाइन ऑफलाइन बोथ बैचेस है। इसमें आपको क्या मिल रहा है? सबसे पहली बात, इसमें आपको ऑफलाइन क्लासेस मिल सकती हैं अगर आप आएंगे ऑफलाइन लगाना चाहें। इसमें आपको ऑनलाइन क्लासेस मिल रही हैं स्टूडेंट्स, इसमें आपको CSAT की क्लासेस मिल रही हैं, इसमें आपको पीडीएफ नोट्स मिल रहे हैं, आपको टेस्ट सीरीज मिल रही है और आपको प्रॉपर मेंटरशिप मिल रही है जो आपको सही गाइडेंस देगी इस एग्जाम को इजीली क्रैक करने के लिए। क्लियर? तो प्लीज अगर पसंद आए तो like, share and subscribe, because percentage में बहुत अच्छा आप लोगों ने रिस्पॉन्स दिखाया, तो उम्मीद करूंगा इस लेक्चर में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप लोग दिखाएंगे। क्लियर? तो प्लीज चलिए चलते हैं आज के हमारे <laughs> रेशियो एंड प्रोपोर्शन के प्रीवियस क्वेश्चन की तरफ, जिसमें बहुत अच्छे तरीके से हम कर रहे हैं। क्लियर? चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है मेरे पास, ये आपका 2021-22 का क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, HCS 2021-22 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, the ratio between the price of two bicycle is 15 ratio 26। आपको प्राइस का रेशियो दे रखा, ठीक है। Price of first is increase by 10% and that of second by 550 rupees. वो क्या कह रहा है कि पहली बाईसाइकिल का जो प्राइस है उसको परसेंटेज में इंक्रीज किया गया, जबकि दूसरी बाईसाइकिल का प्राइस पैसों में इंक्रीज किया गया 550। तो अलग अलग सिनेरियो है दोनों। And that of second by 550, the ratio between prices is 13 ratio 22। कि अब जो मेरे पास प्राइस का रेशियो आ चुका वो कितना आ गया, तेरह रेशियो बाईस। What is the initial price of two bicycles? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको कर देखिए। मैंने माना शुरू में मेरे पास ए और बी दो साइकिल्स हैं, क्लियर। मैंने माना इसका पंद्रह पी है और इसका कितना है ट्वेंटी सिक्स पी, ठीक है।
पंद्रह पी एंड छब्बीस पी। वो क्या कह रहा है, पहले को मैंने सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट बढ़ाया, तो बेटा इसका दस परसेंट कितना होगा मेरे पास, वन पॉइंट फाइव पी। तो इसका ए का फाइनल प्राइस कितना हो गया, पंद्रह पी जमा एक पॉइंट पांच पी यानी कितना, सोलह पॉइंट पांच पी। ठीक है स्टूडेंट्स, अब वो क्या कह रहे हैं <coughs> भाई सेकंड बाइसाइकिल को पैसों में बढ़ाया पांच सौ पचास रुपए, तो डेफिनेटली इसका प्राइस कितना हुआ, twenty six P plus of five fifty, is clear. <coughs> और फाइनली ये रेशियो कितना हो गया, तेरह बटे बाईस, यानी sixteen point five P divided by twenty six P plus five fifty बराबर कितना, तेरह बटे बाईस। ये चीज बिल्कुल हमें स्पष्ट क्लियर होनी चाहिए जो ये इक्वेशन बनी है। तो प्लीज अगर समझ आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और आपके पास जो 75 डेज का कोर्स है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, उसे भी अपील कीजिए जल्दी जल्दी। क्लियर? तो जस्ट क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, तो 22 times of 16.5 P is equal to 13 times of 26p plus 550। Clear? Hopefully ये आपने नोट कर लिया होगा, तो इसको मैं थोड़ा मिटाना चाहूंगा। चलिए स्टूडेंट्स, मेरे पास देखो कितना है, 22 इंटू सिक्सटीन पॉइंट फाइव, देखो सोलह पॉइंट पांच गुना दो, सोलह तीन सौ तीस, तीन सौ तीस प्लस थर्टी थ्री पी, तो ये कितना आ गया, three sixty three P is equal to thirteen, देखो तेरह दूनी छब्बीस यानी दो सौ साठ प्लस तेरह छह अठहत्तर, तो इसमें चालीस जोड़ो कितना हो गया मेरे पास, तीन सौ थ्री थर्टी एट, तो ये कितना आ गया three thirty eight P plus. मैं अननेसेसरी में मल्टीप्लाई नहीं करूंगा किसको, थर्टीन एंड फाइव फिफ्टी को, because मेरे पास क्या आ रहा है, अगर मैं ध्यान से देखूं ये कितना आ रहा है मेरे पास, three sixty three minus three thirty eight P is equal to कितना, तेरह गुना पाँच सौ पचास। अच्छा देखो ये ध्यान से देखो कितना आया, दो चालीस और तेईस, twenty five P is equal to thirteen multiply by five fifty. मैंने भी बोला था आपको अननेसेसरी की कैलकुलेशन नहीं करना, क्योंकि मुझे बाद में फैक्टराइजेशन करनी पड़ेगी। तो पच्चीस या गया बाईस से, तो कितना हो गया दो सौ साठ प्लस छब्बीस, टू एटी सिक्स। तो क्या पी की वैल्यू मेरी टू एटी सिक्स है? बिल्कुल। अब मुझसे क्या पूछ रहा है question, what were the initial price of the two bicycle cycles. देखिए इनिशियल प्राइस कितना था मेरा, फिफ्टीन पी, यानी फिफ्टीन इंटू ऑफ कितना, टू एटी सिक्स। अब देखो ये एक मल्टीप्लाई एक आर्ट है, मैं आपको बताता हूं कैसे। कैलकुलेशन एक आर्ट है जो मुझे अच्छे से सीखना है। देखो सबसे पहले कुछ मत करो, मुझे क्या करना, पंद्रह गुना दो सौ टू एटी सिक्स करना है, तो पंद्रह इंटू टू एटी सिक्स, क्या मैं इसको ऐसे लिखूं? Ten plus five into two eighty six tricks बहुत सारे बट मुझे बहुत पसंद है। टू एक, क्योंकि जब आप टू एटी सिक्स को दस से मल्टीप्लाई करोगे it will give two eight six zero अब पाँच से करना यानी दस का आधा, यानी इसका आधा ले लो भाई। वन फोर थ्री ज़ीरो तो ज़ीरो नाइन टू तो फोर टू नाइन ज़ीरो किस ऑप्शन में दिख रहा है? बी में दिख रहा है बट मैं इसको भी प्रूफ करके देखूँगा कि मेरा सही आ रहा है। क्लियर तो होपफुली कैलकुलेशन ट्रिक आपको अच्छे से समझ आई होगी। चलता हूँ मैं नेक्स्ट पे। चलिए, अगला कितना दिया मुझे? अगला है मेरे पास आ, कितना? ट्वेंटी सिक्स तो twenty six into of two eighty six clear ये कितना है मेरे पास? बीस प्लस पाँच प्लस एक। क्लियर देखो ध्यान से देखो और इसको करना है टू एटी सिक्स देखो टू एटी सिक्स का डबल कितना है? Two eighty six two eighty six पाँच सौ साठ प्लस बारह five seven two zero plus two eighty six का आधा कितना होगा? One four three zero plus one time कितना? प्लस टू एटी सिक्स इसको आपने ऐड करना है। देखो ये कितना है मेरे पास? पाँच, एक छः हज़ार आ गया। प्लस सात सौ चार, ग्यारह सौ तो तेरह सौ। प्लस तीस, बीस, पचास या पचास प्लस एट्टी सिक्स ये कितना है? छ वन थर्टी सिक्स तो ये कितना आ गया बेटा मेरा? Seven three sorry seven four three six तो ये आ गया प्रूफ तो कैलकुलेशन देखो मैं ये कैलकुलेशन वैसे मेरा कोई दिल नहीं था करवाने का कि ये वाली सेकंड वाली, क्योंकि जब मुझे दिख गया कि एक ऑप्शन में फोर थ्री नाइन ज़ीरो है तो मैं वही आंसर लगा दूँगा। बट फिर भी मैंने प्रूफ करके दिखाया कि आपको कोई डाउट ना हो। क्लियर चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़। <coughs> चलिए जी सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी आपका एच सी इक्कीस बाईस प्रीलिम्स का है। Rupees twelve hundred is divided among X Y Z such that thirty more than three by five of X and ten more than two by five of Y share and twenty more than five by seven of Z share, all the equal. इसका मतलब क्या है कि three by five of X इसमें कितना करें बेटा? थर्टी करें। Is equal to ten more to two by five of Y यानी two by five Y plus ten is equal to two five by seven of Z plus twenty. Suppose करो इसको मैंने के मान लिया, ये सारा का सारा बराबर है, तो बेटा x की वैल्यू क्या होगी? X मेरा कितना होगा? K माइनस थर्टी, इसका कितना? फाइव बाई थ्री टाइम्स, यानी x की अगर वैल्यू निकालूँगा कितनी आएगी? फाइव बाई थ्री के minus of ten times fifty. Clear, ये वैल्यू आएगी। अच्छा नेक्स्ट क्या आएगी मेरे पास? Y कितना आएगा मेरे पास? डायरेक्टली अगर मैं लिखूं k माइनस टेन, इसका कितना? फाइव बाई टू टाइम्स, इसको और मैंने इसको कंपेयर किया, क्लियर। तो ये कितना है मेरे पास?
Five by two k minus of कितना? पाँच, पच्चीस। अच्छा जी नेक्स्ट कितना बचा मेरे पास? जेड की वैल्यू क्या आई? Seven by five times of k minus of twenty, यानी जेड कितना है? Seven by five k minus of चार, यानी अट्ठाईस। <laughs> तो ये आ गई मेरे पास रिस्पेक्टिव एक्स वाई और जेड की वैल्यू। क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास? What is Z share. इसका मतलब अगर मैं x plus y plus z को मिलाऊं बेटा मेरे पास कितना आना चाहिए? I need twelve hundred. अगर मैंने एक्स वाई और जेड तीनों को ऐड किया तो मेरे पास कितना आना चाहिए? बारह सौ। यहीं से मेरे को क्वेश्चन का पता चलेगा। और देखो मेरे पास आंसर है ना काफी दूर दूर है, ये तीन सौ है, ये साढ़े तीन सौ के आसपास है, ये एक सौ तीस के आसपास है और ये कितना पाँच सौ साठ। तो मुझे डेफिनेटली इस क्वेश्चन में अप्रोक्सीमेशन लेके चलूंगा तो ज्यादा बेटर रहेगा। क्लियर? देखिए कैसे मैं अप्रोक्सीमेशन लूंगा, ध्यान से देखिएगा। सॉरी, तो please like share subscribe the channel as well as the video. चलिए बच्चा, तो five by three k minus fifty plus five by two k minus twenty five plus seven by five k minus twenty eight is equal to कितना? Twelve hundred. Let me check, इसके बाद मिटा दूंगा। Five by three k minus fifty, five by two k minus twenty five and seven by five k minus कितना ट्वेंटी एट। चलिए I need some space for calculation. तो ये कितना हो देखो, five by three k, five by two k, seven by five k. तो अगर मैं इसके एलसीएम थर्टी ले लूँ तो ये कितना आ गया मेरे पास? तीन दस फिफ्टी के प्लस ये कितना है टू फिफ्टीन सेवेंटी फाइव के प्लस पाँच छः फोर्टी टू के और बराबर कितने के इक्वल है ट्वेल्व हंड्रेड प्लस देखो ये कितना है फिफ्टी सेवेंटी फाइव और seventy five plus twenty five is hundred, hundred and three. तो ये कितना हो गया तेरह सौ तीन। डन। तो बेटा ये कितना आ गया पचास सात पाँच बारह चार सोलह one sixty seven by thirty k is equal to तेरह सौ तीन। अब देखो मैंने आपको अभी बोला था कि मुझे थोड़ी अप्रोक्सीमेशन लेनी पड़ेगी। अगर ये सिक्सटी फाइव होता मेरे पास सपोज करो, तो इसको मैं काटूँ पाँच छः तीस और ये इसे मैं पंद्रह से काटूँ, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह गुना ग्यारह वन सिक्सटी फाइव। तो अगर मैं इसे के की वैल्यू निकालना चाहूँ तो के की वैल्यू कितनी आएगी मेरे पास? Two into one three zero three divided by eleven. तो इलेवन से क्या मैं इसे काट सकता हूँ कि अगर मैं तेरह सौ तीन के पास जाना चाहूँ, देखो ग्यारह तेरह सौ तीन बटे ग्यारह, ग्यारह कम ग्यारह दो जीरो, ग्यारह एकम ग्यारह दो जीरो एक बचा सात तीन, एक सौ सोलह के आसपास कुछ जा रहा है, यानी दो सौ बत्तीस के आसपास। Let me check कितने आएगा, चेक करते हैं एक बार। तो ये कितने में जाएगा?
ग्यारह एकम ग्यारह, दो ज़ीरो, ग्यारह एकम ग्यारह, और ये कितना बचा एट्टी थ्री, तो अप्रॉक्सीमेटली एट सेवन पे कुछ, तो अप्रॉक्सीमेटली जो इसको टू इंटू एक सौ अठारह भी ले लूँ मैं, एक सौ सत्तर पॉइंट पाँच ही ले लें, तो कितना आ गया टू थर्टी फाइव के अराउंड कुछ आ गया, ठीक है। अब मुझसे क्या पूछा होगा, टू थर्टी फाइव के अराउंड आ गया मेरे पास, मैंने अप्रॉक्सीमेशन में लिया, तो मुझसे जेड की वैल्यू पूछ रहे हैं, तो जेड क्या था मेरा, जेड शेयर, तो जेड एक्चुअली में मेरा था क्या five by seven time of Z plus twenty is equal to K, तो के कितना आ गया दो सौ पैंतीस, two thirty five minus of twenty कितना आ गया दो सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह गुना सात, यानी ये कितना आ गया, अगर मैं इसे ध्यान से देखूं forty three, forty into forty three into सात, दो सौ अस्सी प्लस इक्कीस, तो अप्रॉक्सीमेटली जो आंसर आ रहा है मेरा वो ऑप्शन नंबर ये आ रहा है two ninety nine point six nine eight. तो कैलकुलेशन थोड़ी सी भयंकर थी, एक लौता क्वेश्चन दिखा जिसमें थोड़ी कैलकुलेशन थी। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। चलिए बहुत आसान क्वेश्चन था रेशियो प्रोपोर्शन का। Ram and Shyam together have two eighty five, मतलब अगर मैं बात करूं राम श्याम इन दोनों के पास कितने बेटा two eighty five, clear. If two by third of money with Ram, यानी two by three times of Ram's money is equal to three by five times of Shyam's money, then what is the money with Ram. तो बेटा ये कितना आ गया, राम अपॉन श्याम अगर आप निकालो कितना आएगा नौ बटा दस, यानी नाइनटीन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, नाइनटीन यूनिट की वैल्यू कितनी है मेरे पास टोटल टू एटी फाइव, तो उन्नीस एकम उन्नीस और कितना बचा पंद्रह टाइम्स आ गया ये, बिल्कुल सही। तुमसे क्या पूछ रहा है राम्स मनी, राम के पास कितना था पंद्रह गुना नौ, कितना है मेरे पास one thirty five, option number D is the right answer, clear. तो ये आसान क्वेश्चन भी आते हैं, ऐसे नहीं कि हर बार मुश्किल क्वेश्चन नहीं आते। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जल्दी से। चलिए ऐसे फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन बहुत आए थे भैया आपको दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस दोनों में, क्लियर, यानी इक्कीस बाईस बाईस तेईस में। A fraction becomes three by five if three is added to both numerator and denominator, and it becomes one by two if five is subtracted from both numerator and denominator. What is the fraction? ये काफी अच्छा क्वेश्चन था और ऐसे मल्टीपल क्वेश्चन आए, अगर आप देखोगे ना अभी एक है, एक से दो भी ज्यादा मल्टीपल क्वेश्चन है, क्लियर। मैंने माना लेट फ्रैक्शन भी एक्स अपॉन वाई, ठीक है। अगर मैं एक्स में क्या करूं, फ्रैक्शन थ्री इज एडेड, यानी x plus three upon y plus three, तो ये कितनी होगी? थ्री बाई फाइव। वो क्या कह रहा है, अब fraction become three by five is three is added to both numerator as well as the denominator. तो बेटा क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो ये कितना आ गया, five times of x plus three is equal to three times of y plus three. Clear? तो काफी अच्छे क्वेश्चन है, प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो ये कितना आ गया, फाइव एक्स प्लस पंद्रह is equal to कितना, थ्री वाई प्लस नाइन। तो यहाँ से कितना आ गया, five x minus of three y is equal to nine minus fifteen यानी माइनस सिक्स। ये होगी मेरी पहली इक्वेशन, इक्वेशन नंबर वन। जल्दी से नोट करेंगे, नेक्स्ट पे चलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है मेरे को, and it becomes one by two if five is subtracted from both numerator and denominator, यानी x minus five upon y minus five is equal to one by two, यही दिया सब्ट्रैक्टेड, बिल्कुल जी। तो ये क्या हुआ, two times of x minus five is equal to y minus of, तो two x minus of ten is equal to y minus of five. तो बेटा ये कितना आ गया, two x minus five is equal to minus five plus ten, यानी two x minus y is equal to five. Clear? तो ये दो इक्वेशन आ चुकी है। अब मुझे इन इक्वेशंस को सिर्फ सॉल्व करना और मेरे पास कुछ नहीं बचा इस क्वेश्चन में। जल्दी से नोट करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए ध्यान से देखिएगा how to solve this equations. तो पहला कितना दिया मुझे, five x minus of three y is equal to minus of six, two x minus y is equal to कितना, it's plus five, sorry not not minus five. चलिए five x minus three y is equal to minus six, two x minus y is equal to five. देखो अब मेरे पास क्या है, या तो मैं एक्स को बराबर कर लूँ, वाई को बराबर कर लूँ, जरा तीन से मल्टीप्लाई करो तो five x minus of three y is equal to minus of six, आगे क्या है six x minus of three y is equal to कितना पंद्रह। तो बेटा कीजिए ज़रा माइनस माइनस, तो minus of x is equal to कितना आ गया माइनस इक्कीस, यानी एक्स कितना आ गया मेरा इक्कीस। एक्स अगर इक्कीस आ गया तो मेरे पास इक्कीस एक ही ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर ए सही होना चाहिए। बट इसको फिर हम प्रूफ भी करके देखेंगे, फिर निकाल के भी देखेंगे हर बार कितना। मैं हमेशा एक ही बात कहता हूँ, अगर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है तो आंख बंद करके लगा दीजिए, because बार बार आप देखेंगे इतना टाइम नहीं होता। क्लियर? क्रॉस चेक जरूर कर सकते हैं। आपको एक ही ऑप्शन में इक्कीस दिख रहा है तो मेरे हिसाब से ये ऑप्शन लगाना बिल्कुल सही लगेगा, बट इसको एक बार चेक कर लें तो कितना two x minus y is equal to five, so two into of twenty one minus five is equal to y, तो वाई कितना आ गया मेरे पास forty two minus five is equal to कितना, 37। Option number A is the right answer. Clear? तो please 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 like share and subscribe the channel as well as the video. जैसा आपने पिछली वीडियो को प्यार दिया, इस वीडियो को भी इतना लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बच्चों को बताइए कि यहाँ पे आरंभ 2.0 स्टार्ट हो चुका है, जिसके अंदर HCS Prelims की बहुत अच्छे से तैयारी करना है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं बच्चों। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया मुझे, the product of two fraction is x, oh sorry five upon four and their quotient is four by twenty. If the, the denominator of the fraction is 2 by 5 times that of the other fraction, then the sum of two fraction is। चलिए चलिए जी करते हैं। देखो आपको दो फ्रैक्शन दिए हैं, product of two fraction is five by four, यानी मेरे को क्या दिया है, मैंने मान ली पहली फ्रैक्शन ए है, दूसरी बी है, तो ए बी कितना है मेरे पास फाइव बाई फोर, और ध्यान रखिएगा फ्रैक्शन है मेरे पास, ये फ्रैक्शन है, and their quotient is four by twenty, यानी A upon B is equal to कितना फोर बाई ट्वेंटी, यानी एक बटे पाँच, यानी five A is equal A बटा बी कितना आ गया एक बटे पाँच, यानी five A is equal to B आ गया। चलो देखते हैं क्या पता इसका हम कहीं पे यूज कर पाए। क्लियर? अब देखो मेरी बात, उसने सेकंड बात क्या बोली है, if the denominator of one fraction is two by five times that of the other fraction. अब इसको कैसे यूज करूंगा मैं? अच्छा अगर इसको मैं यहां पे लेके जाऊं तो क्या ए की वैल्यू निकाल सकता हूं मैं? अगर मैं यहां पे इसकी वैल्यू पुट कर दूं तो क्या मेरे पास निकलेगा? देखो जरा, ए मेरे पास दिया है five A, five A into A is equal to five by four. अगर मैं यहां पुट करता हूं तो भाई ए स्क्वायर कितना आ गया वन बाई फोर, यहां से ए कितना आ गया वन बाई टू, यानी एक अगर मेरे पास ये आ गया। अच्छा ठीक है, इसका मतलब ये आ गया, अगर मैं यहीं पे पुट करूं इस टू बाई फाइव वाली इक्वेशन को, तो मैं इसको कैसे लेके चलूंगा, मैं इसको लेके चलूंगा जी one by two into of x by five is equal to five by four, कुछ ऐसा, क्योंकि इसको अगर मैं यूज करता हूं तो मेरे पास यही एक इक्वेशन बचती है टू बाई फाइव टाइम्स, क्योंकि उसने क्या बोला कि दो डिनोमिनेटर है ना, जो एक है और दूसरा है, उन दोनों का डिनोमिनेटर का रेशियो टू रेशियो फाइव है। देखो ये एक टू आ गया और ये फाइव आ गया, क्योंकि अगर एक मेरे पास वन बाई टू आ गया तो दूसरे का मुझे न्यूमिनेटर नहीं पता, बट डिनोमिनेटर मुझे पता भैया पांच है, क्योंकि एक वैल्यू मेरे पास a is equal to one by two आ चुकी है, तो एक का डिनोमिनेटर अगर दो है तो दूसरे का डिनोमिनेटर क्या दिया है, डेफिनेटली पांच होगा मेरे पास। तो यहां से कुछ निकल रहा है, तो x कितना आ गया मेरे पास पच्चीस बटा दो, यानी x बाई फाइव मेरे पास थी, तो two by twenty five by two upon five upon one, तो ये कितना आ गया मेरे पास फाइव बाई टू, यानी b कितनी आ गई मेरे पास, b आ गया फाइव बाई टू। अब मुझसे क्या पूछ रहा है, the sum of the two fractions, यानी आपको सिंपल सिंपल क्या करना है, सिंपल सिंपल आपको क्या करना है, अब इसको सिर्फ ऐड कर देना है, यानी कितना one by two plus five by two is equal to कितना आ गया सिक्स बाई टू यानी थ्री। मैं दोबारा एक बार बता दूं आपको, देखो जब मेरे पास, मेरे को शुरू में दो फ्रैक्शंस का मल्टीप्लाई करके कितना दिया था, फाइव बाई फोर दिया था, और उन्होंने एक बार क्या बोली कि अगर मेरे पास ये एक्स बाई वाई फॉर्म की है और ये मेरे पास है के अपॉन पी फॉर्म की, तो वाई रेशो पी मेरे पास कितना दिया है टू रेशो फाइव। अगर जब मैंने एक्स अपॉन वाई निकाला वन अपॉन टू आ गया, इसका तो वाई मेरा टू आ गया, तो डेफिनेटली मेरा पी कितना होगा पांच। ये मैंने यहां पुट किया है, क्लियर। तो समझिए इसको क्या क्वेश्चन कह रहा है, क्लियर। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the sum of numerator and denominator of fraction is five less than the thrice the denominator. देखो इसका मतलब क्या, मैंने एक्स अपॉन वाई को ही फ्रैक्शन मानी। The sum of numerator and denominator is five less than three times the denominator, यानी three five minus of three y minus of five, तो x plus y minus three y is equal to minus five, तो x minus two y is equal to कितना माइनस फाइव। क्वेश्चन नंबर आ गई अपनी एक, ठीक है। If the numerator and denominator decrease by two then the numerator becomes half the denominator. अच्छा वो कह रहा है if the numerator and denominator x minus two upon y minus two then the numerator becomes half the denominator, यानी ऐसा कुछ, तो मल्टीप्लाई करो two x minus four is equal to कितना y minus two, two x minus y is equal to कितना माइनस टू प्लस फोर यानी कितना बेटा प्लस टू, क्लियर। तो ये पिछला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये भी उसी जितना इंपॉर्टेंट है। तो कितना आ गया two x minus y is equal to कितना, चलिए पिछले क्वेश्चन की तरह इसमें मेरे पास दो इक्वेशन आ चुके हैं, लेट देम सॉल्व। तो x माइनस ऑफ, मैं उम्मीद करूंगा आप सॉल्व करेंगे और कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर भी बताएंगे इसका, आपका कितना आया two x minus y is equal to कितना टू। तो बेटा इसे करते हो जरा दो से मल्टीप्लाई, तो कितना आ गया two x minus four y is equal to कितना minus ten, two x minus y is equal to कितना टू, क्लियर। तो ये मेरे पास कितना आ रहा है माइनस माइनस कॉमन, तो ये कितना आ गया minus three y minus twelve, तो वाई की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, वाई आ गया फोर। अगर वाई मेरे पास फोर आ गया तो मेरे को डी ऑप्शन दिख रहा है साफ साफ, तो यहाँ पुट कर दो जरा, एक्स माइनस ऑफ कितना फोर टू ज़ा eight is equal to minus five, तो एक्स कितना आ गया मेरे पास तीन, तो आंसर कितना आ गया ऑप्शन नंबर डी तीन बटे चार, सही आंसर इसका, क्लियर। तो please like share and subscribe the channel. ये था आपका एचसीएस 2022 का ही क्वेश्चन। चलिए चलिए जी, ये थोड़ा सा मिक्सचर का क्वेश्चन है। A mixture contain alcohol and water in four ratio five. If 5 liter of water is added to the mixture, the ratio becomes four ratio five. देखो अल्कोहल एंड वाटर है मेरे पास, पहले किस रेशो में है, फोर रेशो थ्री। सेकेंडली वो क्या कह रहे हैं, five litre of water is added, मतलब अल्कोहल मेरे पास कांस्टेंट, तो फोर रेशो फाइव। देखो इस क्वेश्चन को सबसे अच्छा करने का तरीका क्या है, आप एक्स वाई जेड लेके कुछ भी कर लो, डजेंट मैटर, बट एक बात को ध्यान रखो, हमेशा एक बात को फोकस करना, ध्यान रखना आपने कि जब भी आप इस तरह का क्वेश्चन करो, आपके पास जो चीज कांस्टेंट है ना उसे बराबर कर दो। जैसे इस क्वेश्चन में अल्कोहल मेरा कांस्टेंट था, मतलब आपने वाटर ऐड तो किया है बट अल्कोहल तो जितना का उतना ही है, क्लियर। तो यहाँ पे अल्कोहल बराबर दिया गया, तो यहाँ पे क्या हो गया मेरे पास, मुझसे क्या बोल रहा है, find the quantity of alcohol in the given mixture. अब ध्यान से सुनना मेरी बात, मुझे क्या बोला है भाई, दो यूनिट बढ़ा, दो यूनिट वाटर बढ़ा, क्यों बढ़ा, क्योंकि आपने क्या किया है, पांच लीटर इसमें ऐड किया, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, five by two litre. Question क्या आस्क कर रहा है आपसे, question is asking about alcohol, तो अल्कोहल कितना, फोर यूनिट, तो four into five by two, five into two is how much, option number A ten is the right answer of this brilliant question. Clear? तो please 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 like share and subscribe the channel as well as the video. चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं। चलिए काफी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। चलिए, A sum of rupees 427 is to be divided among A, B, C such that three times of A sum, such that three times of A sum is equal to four times of B sum is equal to seven times of C sum and their shares are equal. मतलब A plus B plus C कितना दिया मुझे, मुझे 427 दिया गया। क्लियर? देखो इसको अगर मैं के ले लूं, मैं डायरेक्ट भी बताऊंगा आपको कैसे करना, बट पहले समझिए इस क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करेंगे। So three A is equal to K, A कितना आ गया K by three, four B is equal to K, B कितना आ गया K by four, seven C is equal to K, K C कितना आ गया के बाय सेवन। क्लियर? चलिए तो A ratio B ratio C निकालेंगे, यानी K by three ratio K by four ratio K by seven. देखो सात ऑल नंबर्स आर को प्राइम, मतलब तो एलसीएम कितना आ गया एट्टी फोर, तो इसको एट्टी फोर से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये कितना आ गया ट्वेल्व, ये कितना आ गया ट्वेंटी वन और ये कितना आ गया ट्वेंटी एट। तो ट्वेंटी एट के नेक्स्ट कितना मेरे पास ट्वेंटी वन के, और लास्ट कितना ट्वेल्व के। यानी इन तीनों को जब मैं ऐड करूंगा तो मेरे पास कितना आना चाहिए, फोर कितना फोर ट्वेंटी सेवन, तो प्लस ऐड करो उसको, तो बेटा ये कितना हो गया अट्ठाईस बारह चालीस, चालीस और ये कितना हो गया सिक्सटी वन, तो सिक्सटी वन की की वैल्यू कितनी है फोर ट्वेंटी सेवन, कितने टाइम्स सेवन टाइम्स। तो के की वैल्यू अगर सात आ गई तो मुझसे क्या पूछ रहा है सी शेयर, तो सी कितना है भाई बारह के, यानी बारह गुना सात कितना आ गया अपने पास एट्टी फोर। जितना फ्लोलेस करेंगे उतना मजा आएगा। तो option number A eighty four is the right answer of this brilliant question. Clear? तो प्लीज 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। क्लियर? चलिए चलिए प्लीज इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, और प्लीज जो हमारा 75 डे का ट्रैक है, फास्ट ट्रैक बैच है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you.